हेलो फ्रेंड्स, हाव यू? और इसके बाद मेरा LCM और HCF के उपर एक और वीडियो आएगा, जिस में previous year के questions को discuss करूँगा, चाहब बैंक, SSC, railway, किसी में भी LCM और HCF के जो questions आई हुएं, उसको मैं discuss करूँगा, ठीक है? तो आज के वीडियो में मैंने बता है, जो छूट गया था LCM, HCF के उपर, वो complete करत हैं, तो सबसे पहला चीज, LCM और HCF में, लाश्ट वीडियो मेंने decimal का LCM, HCF निकालना बताया था, fraction का नहीं बताया था, तो fraction का LCM कैसे निकालते हैं, या फिर fraction का HCF कैसे निकालते हैं, देखें दोस्तों, जब भी numbers fraction हुआ, for example, 2 by 3, 4 by 9, और 7 by 81, आपको इसका अगर LCM नि निकालेंगे, दोस्तों, इसका LCM आप ऐसे निकाल सबते हैं, कि इसका भी LCM निकाल लिए, इसका भी LCM निकाल लिए, इस तरह से आपने ही निकाल सकते हैं, wrong हो जागा, कैसे निकालेंगे, इसके लिए formula यूज करते हैं, formula होता है, LCM of fractions is equal to LCM of numerators divided by XCF of denominators, XCF of denominators, इसको समझ लेता हैं, देखे, LCM of fractions is equal to LCM of numerators by XCF of denominators, मतलब जब भी हमको fraction का LCM निकालना हो, तो LCM of numerators, मतलब हम लोग numerators में जो number है, 2, 4 और 7, इसका LCM निकालेंगे, ठीक है, और फिर उसको divide करेंगे, किस से? HCF of denominators, denominators में जो number है, 3, 9 और 81, इसका HCF निकालके फिर उसको divide कर देंगे, तो निकालके देखते हैं, यहाप है, 2, 4 और 7, 2, 4 और 7 का, अगर हम लोगने LCM निकालें, last class मैंने आपको LCM निकालना बताया था, तो आप इसली निकाल सकते हैं, तो 4 में तो 2 common है, 4 और 7 को इंटू कर देंगे, 4, 7 जा 28, अगर आपने उस वीडियो को देखा और practice किया, तो मेरे को यह बताने का ज़रत नहीं कि मैंने LCM कैसे निकाला, 2, 4 और 7 का LCM होता 28, divide by, HCF of denominators, denominators में कौन से number है, 3, 9 और 81, और मैंने बताया था, HCF का मतलब होता common, तो 3, 9 और 81 में common क्या 3, तो यह answer हो गया, 28 by 3, तो इन तीनो numbers का LCM होगा 28 by 3, इसको फिर से समझ लेजे, LCM of fractions is equal to LCM of numerators by HCF of denominators, मतलब, जब भी हमको एक fractions में number दिया जाए, और उसका LCM निकालना हो, तो सिर्फ हमने उन numerators, यानी कि उपर के number का LCM निकालेंगे, और denominators का HCF निकाल करके उसको divide कर देंगे, ठीक है दोस्तों, एक और question करते हैं इसी पर, जैसे आपको LCM निकालना हो, 4 by 9, 8 by 3, और 16 by 15, आपको इसका LCM निकालना हो, मैंने बता था, LCM of numerators और XCF of denominator, आपको LCM निकालना हो, इस बाँ 4, 8 और 16 का, ठीक है, तो 4, 8 और 16 का LCM होता है, 16, ठीक है, और उसको divide कि से कर XCF of denominator से, denominator में क्या क्या number, 9, 3 और 15, 9, 3 और 15 में common कि HCF का मतलो common होता है, ये 3 से divisible है, ये भी 3 से divisible है, ये भी 3 से divisible है, 3, और तो कुछ है नहीं यहाँ पर, तो 16 by 3 answer, clear है, ठीक है, अगर LCM, ये तो हमने LCM of fraction देख, HCF अगर निकालना हो fraction का, तो क्या करेंगे, इस पर आफ करते हैं, अगर मुझे fractions का HCF नहीं कालना हो, HCF of fractions is equal to, formula भी reverse कर जाएंगे, HCF of numerators होगा, इस बार, HCF of numerators divide by LCM of denominators अगर मेरे को HCF निकालना है, fractions का, तो formula reverse होगा, पहले हम लोग उपर के number का HCF निकालने, numerator में जो numbers होगे, उसका HCF निकालने और उसको divide करेंगे, LCM of denominators, जो denominator में number होगे, उसके LCM से divide करेंगे, for example, अगर आपको 3 by 4, 9 by 16 और 81 by 8, इसका अगर मेरे को HCF निकालना है, तो देखिए, HCF कैसे नहीं, HCF fractions क्या होता है, HCF of numerators, आपको numerator का HCF निकालना है, 3, 9 और 81 का आपको HCF निकालना है, 3, 9 और 81 का HCF होता है, 3, ठीक है, और इसको divide कि से करें, LCM of denominators, तो denominator में क्या क्या number है, 4, 16 और 8, तो 4, 16 और 8 अगर आप LCM निकालना है, तो 16 आएगा, और यह अगर आपको समझने में confusion हो रहा है कि कैसे हम तुरंट से 16 लिख दे रहे, तब प्लीज प्रिविएस वीडियो के एक बाद देख लिए, LCM HCF का है, ठीक है, तो यह 3 by 16 इसका fractions का, इन fractions का HCF होगा, clear है दोस्तों, एक और एक जामपल ले लेते हैं, 2 by 5, 4 by 10, 4 by 10, 4 by 10 जेनरलिस टाइप के नंबर होते हैं, 4 by 10 तो सेम नंबर इसका cancel करते हैं, 2 by 5, 4 by 5 और 8 by 15, मुझे इन तीनों नंबरों का HCF निकालना है, फार्मुला का HCF आप इन तीनों नंबर का HCF निकालना हो, 2, 4 और 8 का HCF, HCF का मतलब कामन होता है, 2, divide by, LCM of denominators, 5, 5 और 15 का अगर हम LCM निकालना है, तो 15 आएगा, यह बहुत इजी है दोस्तों, clear है, तो अगर fractions में नंबर, last class में ने decimal का भी बताया था, यह fractions में नंबर इसका आप LCM और HCF इसली निकाल सकते हो, clear है friends, आगे बढ़ते हैं, एक बहुत important चीज़, LCM और HCF में, जिस पे based बहुत सारे questions होते हैं, इसको आप लिख लाना है, for any two given numbers, for any two given numbers, product of the numbers, is equal to, product of their LCM and HCF, दोस्तों यह बहुत important formula, LCM और HCF के बहुत सारे questions इस पे based होते हैं, for any two given numbers, किसी भी दो number के लिए, for any two given numbers, product of the numbers is equal to, product of their LCM and HCF, समझते हैं, मतलब question में, अगर दो number दिया गया, किसी भी दो number का आप अगर LCM निकाल लो, और फिर उसका HCF निकाल लो, और LCM और HCF को जब आप multiply करेंगे, तो जो result मिलेगा, वो दोनो number के product के बराबर होता है, फिर से सुनिये, आप किसी भी दो number के LCM निकाल लेजे, और फिर उसी दो number का HCF निकाल लेजे, और LCM और HCF को जब आप multiply करेंगे, तो जो result आएगा, वो दोनो number के product के बराबर आएगा, ठीक है, इससे questions कैसे आते देखते हैं, इसको upload डाउन कर लो, जैसे questions में दिया रहाएगा, कि दो number के LCM है, सबोस 90, ऐसा लिखा है, LCM of two numbers, 90, और HCF भी गिवन है, HCF of two numbers, 6 दिया, LCM of two numbers 90 and HCF is 6, first number गिवन है आपे, first number 18, find the second number, तो हम लोग मालने हैं, second number को, X, दो number के LCM दिया 90, HCF दिया 6 और first number 18 गिवन आपको second number बता करना, तो आपको जो formula लिखास पुट कर दिए, for any two given numbers, मैंने बताया था, product of the numbers, product of the number क्यों है, 18 into X, 18 into X, is equal to, product of their LCM and HCF, 90 into 6, तो इसे अब cross करेंगे यहां से, 6, 3 जा, यह 30, मतलए X is equal to 30, तो second number will be 30, ठीक है, कोई जरू नहीं कि question में इतना easy दे कि LCM, SCF दे, first number दे, second number कुछ है, हो सकता question में, first और second में से कोई भी number ना दे, दोनों का ratio दे, यह भी हो सकता, next class यह सारे questions को मैं discuss हरुआ, जो भी previous exam में, next video जो होगा, वो इन दोनों video से ज़्यादा important होगा, क्योंकि जितने भी previous exam में questions आया है, LCM और SCF के, सारे questions में discuss करने वाला, वो video हो सकता, इस तरह लेंदी भी हो, तो इस video का आप एकदम अच्छे से देखना है, copy pen ले करके बैठना, ठीक है, इसको रफ कर देते हैं, तो और भी कुछ type के question होता, LCM, SCF के, यहाँ पर समझ में नहीं आता है question में, LCM पूछा जा रहा कि SCF, तो मैंने एक चीज़ बता है था, LCM और SCF के आप पूछा जा रहा question में, इसको समझने के लिए, मैंने factor और multiple को discuss किया था, आपको याद होगा, तो देखते हैं एक दो questions, जैसे यहाँ पर एक question है, find the smallest number, which is exactly divisible by 6, 7 and 21, find the smallest number, और मैं question भी लिख देता हूँ, find the smallest number, which is exactly divisible by 6, 7 and 21, यहाँ पर question है, find the smallest number, which is exactly divisible by 6, यह तो बहुत easy question है, लेकिन फिर भी आपको इसका base समझना बहुत जरुए, कि इसमें LCM find करें के SCF, तो दोस्तों दो तरीका पता करनेगा, पहला तो smallest number, question में जब भी smallest number लिखाओ, तो यह, देखें, smallest, और दूसरा, largest, smallest, smallest के जगाँ पर least भी लिखता है, और largest के जगाँ पर highest भी लिख सकता है, तो यह हम लोग बच्पन से पढ़ें कि अगर smallest या least number लिखे, तो LCM निकाल लेना, और अगर largest या highest लिखे, तो HCF निकाल लेना, लेकिन friends यह 100% सही नहीं है, बहुत सारे question में largest number लिखेगा, फिर भी हम LCM निकालेंगे, तो यह concept 100% सही नहीं है, कहीं कहीं पर यह गलत हो जाता है, तो हमने इस concept पर नहीं जाएंगे, दूसरा concept आपको बताते हैं, जो कभी भी गलत नहीं हो सकता है, वो concept क्या है, हम बताये थे last class, last video में, कि LCM SCF का जो भी questions होगा, आपने numbers वाला, उसमें, देखिए, यहाँ पर एक word है, divisible by, जितने भी numbers का question होगा, LCM SCF का, number पर जो भी question होगा, find the smallest number, least number, largest number, वहाँ पर एक word जरू है, या तो divisible by, या फिर which divides, दोनों में से एक word रहागा, हम दोनों लिख देते हैं, divisible by, और दूसरा आएगा, which divides, यह दोनों में से एक word आपको जरूर मिलेगा, divisible by और which divides, देखिए, divisible by, जो number divide होता है, यहाँ पर which divides, जो divide करता है, तो मैंने last class दे बताया था, multiple और factor के विच का difference, तो which divides, जो divide करता है, divide कौन करता है, factor, तो इसमें हम लोग HCF निकालेंगे, जब भी question में यह word मिले, which divides, तो factor होता है, factor कौन होता है, HCF, which divides के अपर which can divide भी लेख सकता है, और divisible by, इसमें हम लोग निकालेंगे, LCM, तो इस word को आपको नहीं भूलना, या तो आपको which divides और divisible by, दोनों में से एक word मिलेगा, जितने भी numbers से related question है, HCF, LCM, तो अगर divisible by लिखा तो LCM, और which divides रहा तो HCF, तो यह तो बहुत simple question है, find the smallest number which is exactly divisible by 6, 7 and 21, तो मेरे को simply 6, 7 and 21 का LCM निकालेंगे, एक और easy questions देखते है, इसको राफ कर रहता है, यहाँ पे question है, the greatest possible length, the greatest possible length, the greatest possible length, the greatest possible length which can be used to which can be used to measure exactly, measure exactly, exactly the length, the length, exactly the length, 7 meter, 3 meter, 3 meter, 85 cm, 3 meter, 85 cm, 12 meter, 95 cm, देखे question को समझे, the greatest possible length which can be used to measure exactly, the length, 7 meter, 3 meter, 85 cm and 12 meter, 95 cm, आपको वो सबसे बड़ा नाप बताना, जो इन तीनों को नाप सके, 7 meter को भी, 3 meter, 85 cm को भी, और 12 meter, 95 cm, तो मैंने बताया था दोस्तों, last last video में, कि जब भी measurement की बात हो, तो हमेशा वहाँ पर HCF निकालना, जब भी किसी भी question में, हलाकि measurement वर्ड हो सब को लिखा भी ना रहा है, measurement का sense आ रहा है, तो question में HCF निकालना हमेशा, ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग HCF निकालना, लेकिन HCF निकालने से पर एक और काम कर लेना, यहाँ पर meter और centimeter दोनों unit use हो रहा है, तो किसी एक unit में सब को convert कर देंगे, तो centimeter में convert करना ज्यादा easy है, तो इसको 7 meter को हम लोग लिख सकते हैं, 700 centimeter, इसको लिख सकते हैं, 3 meter 85 centimeter को 300 plus 85, 385 centimeter, और 12 meter 95 centimeter को 1295 centimeter, ठीक है, तो बहुत simple सा question मेंको measurement का sense है, तीनों का SCF निकालना, 700, 380 और 1295, यह तीनों का SCF जब हम निकालेंगे, तो तीनों का SCF आएगा, मैंने SCF निकालना का easy तरीका भी पताया था, आपको याद होना चाहिए, आप एक बार मेरे previous वीडियो को जरूर देख लेना, तो यहां से मुझे SCF दीख रहा, 35 centimeter, आप भी इतना ही जल्दी SCF बता सकते हैं, जब practice कर लोगे तो, तो इन तीनों का मेरे मुझे answer मिलना, 835 centimeter, okay friends, तो आज की वीडियो में हम इतना ही discuss करेंगे, लेकिन next वीडियो इन दोनों वीडियो से ज़्यादा important होगा, क्यों, क्योंकि उसमें previous year के जितने भी questions आए हों, LCM और SCF के उपर, मैं सारा discuss करने वाला हूँ, तो यह हमारा concept होगा, दोनों वीड से ज़्यादा important होगा, okay, thank you friends, thank you so much.